देश में साल 2020 का पहला सूर्य ग्रहण रविवार को है। साल के सबसे बड़े दिन 21 जून को पूर्ण सूर्य ग्रहण है, जिसमें चाँद सूर्य के लगभग निन्यानवे प्रतिशत हिस्से को ढक लेगा। यह ग्रहण सुबह से शुरू होकर दोपहर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा। इस दौरान सूर्य एक चमकते हुए कंगन की तरह दिखाई देगा, जिसमें चाँद करीब 30 सेकंड के लिए सूर्य को ढक लेगा। इस सूर्य ग्रहण के प्राकृतिक रूप से पड़ने वाले प्रभाव और लोगों को किस तरह की सावधानियाँ बरतनी है।
साल 2020 भारत के लिए कई बड़ी चुनौतियाँ लेकर सामने आया, जहाँ देश में शुरुआत corona से हुई तो उसके बाद लगातार देश में आ रहे भूकंप, फिर चीन से हुई हिंसक झड़प के बाद अब कल देश में एक बड़ा सूर्य ग्रहण होने जा रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अंधकार छाएगा। इसको लेकर हम बिरला ऑडिटोरियम स्थित तारामंडल के सहायक निर्देशक संदीप भट्टाचार्य जी से बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ जो ये ग्रहण है उसमें खास रहने वाला है। सर, कल एक बड़ा सूर्य ग्रहण होने जा रहा है, कल इस साल का जो बड़ा दिन कहा जाता है उस दिन पर हो रहा है, क्या कुछ इसका समय रहेगा और कितने बजे जो ग्रहण है वो खत्म होगा?
सूर्य ग्रहण शुरू होगा सुबह दस बजे के थोड़ी देर बाद ही आ, और उसके पूरा दौरान चलेगा पौने दो बजे तक। और Jaipur से देखने के लिए इसका जो ग्रेटेस्ट फेज़ है वो होगा करीब बारह बजकर कुछ मिनट पहले तक, बारह बजे से कुछ मिनट पहले तक, वो ग्यारह छप्पन के आसपास होगा। अट्ठासी प्रतिशत करीब सूर्य के हिस्सा चंद्रमा द्वारा ढक जाएगा। लेकिन ये जो ग्रहण का असली जो मज़ा है अगर आपको देखना है तो इस समय आपको होना चाहिए था घड़साना या सूरतगढ़ के आसपास कहीं पर, जहाँ पर सूर्य की ज़्यादातर हिस्सा करीब निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा चंद्रमा द्वारा ढका जाएगा और चंद्रमा सूर्य एक कंगन के आकार में या चूड़ी के आकार में उसके पीछे से चमकता रहेगा। पूरा अंधेरा तो छा नहीं जाएगा, लेकिन ये अपने आप में एक अनोखा नज़ारा है। अगर आप अपने एहतियात बरकर बरत कर आप इसके तरफ इसका नज़ारा के लुत्फ़ उठाइए, इक्लिप्स गगल्स इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो वेल्डर्स ग्लास इस्तेमाल कीजिए, चौदह नंबर वेल्डर्स ग्लास बहुत ही सेफ़ है। कृपया एक्सरे फिल्म या पुराने एक्सपोज फिल्म ज़रूर बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। और ज़रूर कुछ घटनाएँ यहाँ पर जो हम महत्व नहीं बनता है।
बिल्कुल सर, देखा जाए तो करीब दो दशक बाद एक ऐसा ग्रहण पड़ने जा रहा है, तो इसमें क्या कुछ प्रभाव रहने वाले हैं, क्या कुछ प्रभाव पर्यावरण में इसको इसको लेकर देखने को मिलेंगे?
नहीं, ये केवल धूप छाँव की खेल है ग्रहण पर, और धरती पर कहीं ना कभी कभी ना कभी साल में तो दो, कम से कम दो सूर्य ग्रहण होते ही हैं। डिपेंड ये करता है कि धरती के उस समय आप कहाँ पर हैं।
जैसे ये जो सूर्य ग्रहण है वो अमेरिका में दिखा नहीं जाएगा क्योंकि उस समय रात होगा। दिसंबर में दूसरा सूर्य ग्रहण है, वो भी कंगना, वो पूर्ण ग्रहण है, लेकिन वो भारत में नहीं दिखा जाएगा क्योंकि वो दक्षिणी अमेरिका के नीचे से दिखा जाएगा। तो बात ये नहीं है कि ये बहुत ही रेयर है, लेकिन किसी एक स्थान पर अगर आप खड़े रहें तो उस हिसाब से रेयर है। और क्योंकि ये कंगनाकार ग्रहण है वो रेयरली घटित होते हैं। बाकी सारे सूर्य, ज़्यादातर ज़्यादातर सूर्य ग्रहण जो है वो पूर्ण होते हैं या आंशिक होते हैं, आप डिपेंड करता है कि आप कहाँ रहते हैं। तो इसके नज़ारा अलग ही होता है और आधे मिनट तक सूर्य के केवल एक प्रतिशत हिस्सा चंद्रमा के पीछे से देख नज़ारा जो है वो अपने आप में एक ज़िंदगी भर के लिए एक यादगार यादा यादगार बन जाएगा आपके लिए।
सर बिल्कुल यादगार बनेगा, लेकिन आ, मैं जानना चाह रहा था प्रभाव क्या कुछ रहने वाला, क्या पर्यावरण में इसको लेकर कुछ प्रभाव पड़ेगा, कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा?
ये केवल नॉर्मल धूप छाँव की खेल है, इसमें पर्यावरण के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। आधे मिनट में या तीन घंटे के लिए अगर कोई सूर्य के आंशिक हिस्सा छप जा रहा है, छुप जा रहा है, या सूर्य के ज़्यादातर हिस्सा आधे मिनट के लिए छुप जा रहा है, उसमें प्राणी जगत में थोड़ा बहुत हलचल जरूर होगा क्योंकि ये आम अपनी एक्सपीरियंस में नहीं है, लेकिन जो बाकी जीव जगत है, पेड़ पौधे, इसमें तो लॉजिकल कोई एक्सप्लेनेशन नहीं बनता है।
बिल्कुल सर, आपने कहा कि कोई जैसे दिनचर्या में फ़र्क पड़ेगा जो आम जन है क्योंकि उनको इस तरह की आदत नहीं है, क्या कुछ एहतियात उन्हें बरतने होंगे, क्या कुछ एहतियात आप उन्हें बताना चाहते हैं कि इस तरह के एहतियात इस सूर्य ग्रहण को, क्योंकि ये कभी कभार ही होता है, देखने के लिए लोग इच्छुक भी रहेंगे, क्या कुछ एहतियात बरते?
केवल अपने आंखों को बचाए बस, इसमें और कोई, इसके अलावा और कोई एहतियात नहीं है। धूप में खड़े रहिए, इसकी तरफ देखिए, आनंद लीजिए और आंखों को बचाइए। इक्लिप्स गॉगल्स पहनिए, चौदह नंबर ग्लास इस्तेमाल कीजिए, वेल्डर्स ग्लास इस्तेमाल कीजिए, बस। अगर ग्रहण आपको कोई हानि पहुंचा सकता है तो वो केवल आपके आंखों को ही पहुंचा सकता है। बस आप, आप अपने आंखों को बचाइए।
बिल्कुल, तो आपने जाना कि अगर आप इच्छुक हैं सूर्य ग्रहण को देखने के लिए तो बिल्कुल इसको देखिए, लेकिन कुछ एहतियात हैं जो संदीप भट्टाचार्य जी ने भी बताया कि उन एहतियातों को बरतिए और इस नज़ारे का लुत्फ उठाइए। मैं कैमरा पर्सन नेमी चंद पांचाल के साथ Rishabh Pandey, A1TV news, Jaipur.